सबसे पहले दोस्तों जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। जी हाँ दोस्तों, आज एक बहुत बड़ी खबर आई है, बहुत ही बड़ी खबर जो कि पूरा भारत देश शोककुल है। जी हाँ, खबर सुन के आप चौंक जाएंगे। हमारे सेना प्रमुख सेना अध्यक्ष CDS Bipin Singh Rawat इस दुनिया में अब नहीं रहे। जी हाँ, खबर ये आ रही है दोस्तों कि सुन्नूर से कुन्नूर जाने के क्रम में MI 17 helicopter Nilgiri की पहाड़ी में हादसाग्रस्त हो गया है और उस हादसा में कुल 14 लोग चापर में सवार थे और 14 में से 13 लोग का देहांत हो गया है। एक सेना नायक एक बचे हैं। जी हाँ, क्या हुआ था क्या नहीं, अब वही कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कर दी गई है। आप आगे की जानकारी मैं आपको देता रहूँगा। तो दोस्तों, यह भारत देश के लिए बहुत ही बुरी खबर है। अब्दुल कलाम जी के बाद में Bipin Singh Rawat इस दुनिया में नहीं रहे, क्योंकि जैसे अब्दुल कलाम जी ने इस भारत देश को एक, एक नई पहचान दिया था, उसी प्रकार भारत देश को दुश्मनों से रोकने के लिए आ, जज्बे को हम सलाम करते हैं Bipin Singh Rawat को। गोरखा रेजिमेंट से बिलोंग करने वाले Bipin Singh Rawat की कहानी आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। तो बने रहिए हमारे वीडियो पर अंत तक, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि ये देश का सवाल है। जी हाँ दोस्तों, Bipin Singh Rawat जी का जन्म उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में राजपूत परिवार में हुआ। ये रावत है जो कि गढ़वाल के उत्तराखंड राजपूत की शाखा है और जनरल रावत की माताजी परम वंश से है। जी हाँ, इनके पूर्वज मायापुर हरिद्वार से आकर गढ़वाल में परसाई गांव में बसने के कारण परसारा रावत कहलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, रावत की मिलिट्री स्टाइल है जो विभिन्न राजपूत शासकों को दिए गए थे। इनके पिता लेफ्टिनेंट जनरल सिंह रावत जो सेना में लेफ्टिनेंट जनरल पद से सेवानिवृत्त हुए। रावत की 11वीं गोरखा राइफल की 5वीं बटालियन से 1978, जी हाँ दोस्तों, 1978 में अपने करियर की शुरुआत की थी। रावत ने देहरादून के कैम्ब्रिज हाई स्कूल्स और शिमला के सेंट एडवर्ड स्कूल में भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून से शिक्षा ली, जहां उन्हें सोर्स ऑफ ऑनर दिया गया। जी वेलिंगटन और हायर कमांड सोर्स में स्नातक भी किया। उन्होंने मद्रास विश्वविद्यालय के से डिफेंस स्टडीज़ में एमफिल, प्रबंधक में डिप्लोमा और कंप्यूटर स्टडीज़ में भी डिप्लोमा हासिल किया। 2011 में उन्हें सैन्य मीडिया सामरिक अध्ययनों का अनुसंधान के लिए चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ द्वारा डायरेक्टर ऑफ फेलोशिप का सम्मान दिया गया। राजपूत परिवार में पैदा हुए रावत की कई पीढ़ी सेना में रही है। जनवरी 1979 में सेना में मिजोरम में प्रथम नियुक्ति पाई।
नेफा इलाके में तैनाती के दौरान उन्होंने बटालियन की अगुवाई की। 1 सितंबर 2016 को सेना के उप प्रमुख पद को संभाला। 31 दिसंबर 2016 को सेना प्रमुख पद में पदभार हासिल किया। जी हाँ दोस्तों, Bipin Singh Rawat जी ने बहुत सारे उपाधि प्राप्त किया, जिसमें है परम वरिष्ठ सेवा पदक, उत्तम युद्ध सेवा पदक, अति वरिष्ठ सेवा पदक, युद्ध सेवा पदक, सेना पदक, वरिष्ठ सेवा पदक के द्वारा सम्मानित किया गया। जी हाँ, भारत के रक्षा प्रमुख में 1 जनवरी 2020 से 8 दिसंबर 2021 तक कार्यकाल रहे। भारत के थल सेना अध्यक्ष रहे, उनका कार्यकाल रहा 31 दिसंबर 2016 से 31 दिसंबर 2019 तक। उसके पास सीडीएस की नियुक्ति हो गई। चलिए जानते हैं Bipin Singh Rawat जी के सैन्य कार्यकाल के संपूर्ण जानकारी के बारे में। सबसे पहले जनरल ऑफिसर कमांडिंग तृतीय कोर में 1 सितंबर 2014 से 23 नवंबर 2015 तक रहे। फिर general officer commanded in chief दक्षिणी कमांड संभाला उन्होंने 2015 से 31 जुलाई 2016 तक। फिर सेना के उपाध्यक्ष बने 1 सितंबर 2016 से 31 दिसंबर 2016। सेना के प्रमुख अधिकारी रहे 31 दिसंबर 2016 से 8 सितंबर 2021। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से Bipin Rawat जी का सैन्य कार्यकाल रहा। Bipin Singh Rawat जी तिरसठ वर्ष की आयु 16 मार्च उन्नीस सौ अंठावन में जन्मे और मृत्युकाल 8 दिसंबर 2021। आज के दिन हमने एक महान एक योद्धा को खो दिया। देश आज वाकई में गमगीन है। देश वाकई में आज खून के आंसू रो रहा है। दिल दुखी है पूरे देश का। भारत का एक सम्मानजनक व्यक्ति आज इस दुनिया से विदा हो गए हैं। अपने सेवा काल में भारत के महाअनुभव यानी कि जी हाँ दोस्तों, 7000 लोगों का जान बचाना मामूली बात नहीं होता है। Bipin Singh Rawat वह सैनिक थे, वह योद्धा थे जिन्होंने 7000 लोगों की जान बचाई। इस विषय में अगर कहानी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट जरूर कीजिएगा। कई देशों में सेवा दिया इंटरनेशनल, जैसे नेपाल, भूटान, कजाकिस्तान इत्यादि में। यूएन मिशन में भी भागीदारी रहे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सेवाएं देने का मौका मिला। जी हाँ दोस्तों, आप यह भी जानना चाहेंगे कि क्या सेना प्रमुख की तनख्वाह क्या थी। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सेना प्रमुख जी का, Bipin Singh Rawat जी का तनख्वाह सेना में रहते हुए अढ़ाई लाख रुपया प्रति माह था। जी हाँ दोस्तों, लेकिन कोरोना काल में उन्होंने सेनाध्यक्ष में रहते हुए पचास हज़ार रुपया सिर्फ सैलरी लिया और बाकी सब पैसा पीएम फंड को डोनेट कर दिया। यह उनका कृतज्ञ और महानुभाव क्या थी बताती है कि वे कितने महान व्यक्ति थे। अब्दुल कलाम जी के बाद में Bipin Singh Rawat जी का नाम हमारे स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। छोटी बातें भी Bipin Singh Rawat जी के बारे में जानेंगे, छोटी नहीं है, बहुत बड़ी बातें होती है दोस्तों। Bipin Singh Rawat जी एक बहुत अच्छे लेखक भी कहा जाता है। उनके लेख पत्रिकाओं और पब्लिश होते हैं। यह भारतीय राजनीतिक एवं अनेक तरह के कटाक्ष लिखते हैं, अनेक लेख में मदद करते हैं। राजनीतिक लेख भी इनका बहुत ही फेमस है। Bipin Singh Rawat सुविचार बहुत ही अच्छे थे और एक अच्छे फुटबॉल प्रेमी भी थे। उनका टीम वर्क बहुत ही अच्छा था और हमेशा देश के प्रति ही, भारत नागरिकों के प्रति उनका अहम योगदान रहा है। इस भारत देश के वीर सपूत को सत सत नमन। जय हिंद, जय भारत। फिर मिलेंगे अत्यंत दुख के साथ में हम अपने भारत देश के एक वीर सपूत को खोने का गम आप सभी को जरूर होगा। आशा करते हैं कि अगला सीडीएस भारत के एक रक्षक हमें तुरंत मिल जाए और वह देश को अच्छी तरह से चला सके। जय हिंद, जय भारत।